हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki success में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं भारतीय संविधान की प्रस्तावना से संबंधित प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले टॉप 15 क्वेश्चन आंसर। आप इस वीडियो का फ्री पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या तो फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहां से भी फ्री में आसानी से इसका पीडीएफ फाइल प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन है, संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? आंसर है प्रस्तावना को। संविधान की प्रस्तावना को भारतीय संविधान की कुंजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two. Question number two है, भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से। तो वह शुरू होती है हम भारत के लोग शब्दों से। देखिए, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसका पहला लाइन जो है वह शुरू होती है हम भारत के लोग शब्दों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो इसे हम प्रस्तावना में देख सकते हैं। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम प्रस्तावना में देख सकते हैं, प्रियम्बल में देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की संप्रभुता जो है वह निहित है भारत की जनता में। भारत की संप्रभुता भारत की जनता में निहित है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का नाम भारत, भारत और इंडिया उल्लेखित है। ठीक है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का नाम भारत और इंडिया उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, संविधान के उद्देशिका या प्रस्तावना का संशोधन कितनी बार किया गया है? तो देखिए, संविधान के उद्देशिका या प्रस्तावना में अब तक मात्र एक बार संशोधन किया गया है, एक बार। ठीक है, और कब? 1976 ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में परिवर्तन किस अधिनियम में किए गए थे? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में परिवर्तन जिसमें कुछ शब्द जोड़े गए थे, तो इसमें यह परिवर्तन बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में किए गए थे। इस संशोधन में बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष एवं एकता और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष एवं एकता और अखंडता शब्दों को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? आंसर है बयालीसवें संशोधन द्वारा। बयालीसवें संशोधन द्वारा भारत के संविधान की प्रस्तावना में आ, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, एकता और अखंडता शब्दों को बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था, 1976 के द्वारा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय संविधान के किस भाग में स्पष्ट रूप से घोषणा की गई है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? आंसर है संविधान की प्रस्तावना में। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसके स्पष्ट रूप से घोषणा की गई है संविधान की प्रस्तावना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य, इसका मतलब है कि किसी निश्चित किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। ठीक है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है, यानी हमारा देश यानी भारत यानी हमारे राज्य का जो है अपना कोई भी धर्म नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, तो इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत प्रमुख नहीं है, यानी जो संवैधानिक प्रमुख होते हैं, जैसे भारत में राष्ट्रपति हैं, लेकिन अगर वास्तविक रूप में देखें तो प्रधानमंत्री हैं, तो वे भारत में वंशानुगत नहीं हैं, ठीक है, नहीं होते हैं। यानी गणतंत्र का सिंपल अर्थ हुआ कि वैसी व्यवस्था जो वंशानुगत नहीं होती है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है कहलाता है, तो वह कहलाता है प्रजातंत्र या लोकतंत्र। इसमें क्या होता है प्रजातंत्र या लोकतंत्र में? इसमें जनता चुनती है अपने प्रमुख को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से। इसमें सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार होता है, यानी प्रजातंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें वास्तविक शक्ति जो है जनता के हाथों में निहित होती है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार का न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व का सही क्रम में उल्लेख किया गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। देखिए, भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के, तीन प्रकार का न्याय, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय एवं राजनीतिक न्याय का, पांच प्रकार का, पांच प्रकार की स्वतंत्रता, कौन-कौन? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता, दो प्रकार की समानता, दो प्रकार की समानता, प्रतिष्ठा एवं उपासना की समानता, और एक जो है भ्रातृत्व यानी बंधुता, भाईचारे का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय की बात की गई है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार की न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय की। ठीक है, यानी इसका आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर प्रतिपादित किया था?
तो इसका राइट आंसर है केशवानंद भारती वाद में। देखिए, अब सर्वोच्च न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद केशवानंद भारती वाद में संविधान के संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि संसद संविधान के मूल ढांचा में नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकती है, लेकिन संसद वैसा संशोधन कर सकती है जिसमें मूल ढांचा का विस्तार व मजबूतीकरण होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे भारतीय संविधान की प्रस्तावना से संबंधित प्रश्न उत्तर। अब चलिए देखते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, बाबरनामा जो बाबर की आत्मकथा है किस भाषा में लिखी गई थी? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है तुर्की भाषा में। तो देखिए, बाबर जो है, बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा को बाबरनामा को तुर्की भाषा में लिखी थी, ठीक है। अब आज के इस वीडियो में आपके लिए क्वेश्चन है, भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक तथा शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.